नमस्कार साथियो आईए आपका स्वागत है हमारे यूटूब के चैनल आदित्य स्टेडी ग्रूप में और आज का हमारे टोपिक है जोग्रफी तो चले शुरू करते हैं अज की वीडियो भुगोल का जनक किसे कहा जाता है तो भुगोल का जनक सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है तो संख्या आठ है पहले इस संख्या नो हुआ करती थी लेकिन जून 2006 में प्लूटो को हमारे सौर मंडल से निकाल दिया गया नेक्स्ट सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है तो सबसे बड़ा ग्रह ब्रहसपती नेक्स्ट वे दो ग्रहें जिनके उपग्रह नहीं हैं वे कौन-कौन से हैं तो ये दो ग्रहें बुद्ध और शुक्र और ये हमारे शुरुवाती दो ग्रहें हैं अब देखें दोस्तो हमारे किया कैसे जाए तो बस्पन हमने सिखा था माई वैरी इगर मदर जश्ट शो अस नाइन माई से मरकरी वी से वीनस ई से अर्थ एम से मार्स जे से जूपिटर एस से सैटरन यू से यूरेनस और एन से नेक्चुन ये दोस्तों तरीका है इंको याद करनेगा सूर्य के गिर्द एक परिक्रमा में कौन सा ग्रह अधिक्तम समय लेता है तो देखे दोस्तों जो ग्रह सबसे दूर है वो परिक्रमा में सबसे ज़्याद समय लेगा और वो है नेक्चुन नेक्स्ट, सोर मंडल में शुद्र ग्रह, छोटे खगोलिय पिंड है, वे किन दो ग्रहों के मद्धयां पाय जाते हैं तो ये पाय जाते हैं मंगल और ब्रहस्पती के बीच, देखे दोस्तों शुद्र ग्रह क्या है, शुद्र ग्रह को इंग्लिश में एस्टिरोइट्स का जाता है, ये वो ग्रह है, ये उन ग्रहों के चोटे चोटे टुकडे हैं, जो कभी ग्रह नहीं बन पाये, और ये मंगल और ब्रहस्पती की कक्षाओं के बीच में घुमते रहते हैं, पृत्वी की जुडवा बेहन कहे जाने वाले ग्रह का क्यानाद है, तो ये हैं शुकर, देखे दोस्तों, शुकर और पृत्वी के बीच बनावट इतनी मिलती जुलती हैं कि शुकर को पृत्वी की बहन भीका जाता है नेक्स्ट तारों के मध्या ज्याद करने की इकाई कौन सी है तो यह इकाई है प्रकाशवर्ष लाइट इयर देखें दोस्तों तारे खगोलिय पिंड काफी दूर है उन्हें एक बड़ी मात्रा से नापा जाता है जो मात्रा है लाइट इयर मतलब की एक साल में लाइट कितनी ट्रेवल करती है उस हिसाब से उन खगोलिय पिंडों की दूरी को नापा जाता है और एक लाइट इयर की एक सेकंड में दूरी होती है 3,000,000 km मतलब लाइट एक सेकंड में 3,000,000 km का डिश्टेंज ट्रेवल करती है सबसे भारी ग्रह कौन सा है तो सबसे भारी ग्रह है ब्रहस पती यह हमारे सुर्मंडल का सबसे बड़ा ग्रह भी है next प्रिथवी अपने अक्षपर कितने वंश यह डिगरी जुकी हुई है तो प्रिथवी अपने अक्षपर साढ़े 23 डिगरी जुकी हुई है next कौन सा ग्रह सुर्य से सरवाधिक दूर है देखो दोस्तों अभी पीछे आया था यह कोशन तो इसका जवाब है नेक्षण सूरिय अपने अक्षपर किस दिशा में घूमती है तो सूरिय अपने अक्षपर पूरव से पश्चिम घूमती है लेकिन अगर पृत्वी सूरिय की परिक्रमा करते वक्त पश्चिम से पूरव की और घूम रही है इसलिए हमें सूरिय पूरव दिशा में दिखाई लेता है Next, Sea of Tranquility कहां है? तो ये है चंद्रमा अब Tranquility क्या है? इसका मतलब है शांत समूंद्र किसे कहा जाता है? तो ये चंद्रमा को कहा जाता है Next, सबसे चोटा ग्रह कौन सा है? तो सबसे चोटा ग्रह है बुद्ध और ये हमारे सूरमंडल का पहला ग्रह है ये सूरिय की परिक्रमा करने में 88 दिन लेता है Next, किसे सूरमंडल का जनमदाता कहा जाता है? तो सूरमंडल का जनमदाता सूरिय को कहा जाता है अगर सूरिय ही नहीं होगा तो हमारे ग्रह पर जीवन नहीं होगा next सोर मंडल का सरवाधिक गरम ग्रह करों सा है तो सोर मंडल का सरवाधिक गरम ग्रह शुक्र है और यह सूर्य के नद्दीक है इस वज़े से नहीं है शुक्र ग्रह पर CO2 की मातरा सबसे ज़्यादा पाये जाती है जिसकी उज़े से यहां green house gas प्रभाव पड़ता है और ये ग्रह सबसे गरम हो जाता है Next किस तारा मंडल के तारे दुरुप तारे की और संकेत करते हैं तो ये तारा मंडल है सबतरिशी Next शनी को सूर्य के चारो चकर लगाने में कितना समय लगता है तो इसे लगता है 29.5 years देखे दोस्तों शनी जो ग्रह है यह हमारे सवर्मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है Next यूरेनस सूर्य के चारो और परिक्रमा में कितना समय लेता है तो यूरेनस सूर्य के चारो और परिक्रमा में 84 वर्ष का समय लेता है Next प्रिथवी परिबरमन करते हुए प्रती मिनट करीब कितनी दूरी तै कर लेती है तो प्रिथवी तै कर लेती है करीब 49 किलोमेटर की दूरी Next तारे का रंग किसका सूचक है तो तारे का रंग उसके तापमान का सूचक है देखो दोस्तों तारों के तीन तरंग पाये जाते हैं वाइट, रेड और ब्लू ब्लू तारा सबसे अधिक तापमान वाला होता है सबसे कम तापमान वाला वाइट कलर का होता है और जो medium color का होता है या medium तापमान का होता है वो red color का होता है Next, कौन से ग्रय हरे प्रकाश को उच्छ सरजित करता है इसका कहने का मतलब है कि कौन से ग्रय हराय color का दिखाई देता है तो वो है Neptune Next, हमारी आकाश गंगा के केंदर की परिकर्मा करने में सूरिय को कितना समय लगता है तो सूरिय को लगता है लगबग 25 करोड वर्ष Next, ब्रह्मान की उत्पत्ती का सरवादिक माने सिधान्त कौन सा है तो ये सरवादिक माने सिधान्त है Big Bang Theory इसे जादातर वग्यानी को द्वारा अपनाया गया है ये दिया गया था हबल के द्वारा इन्होंने कहा था कि ये पूरे ब्रहमान का निर्मान एक विस्वर्ट के साथ हुआ और सोरी है चन्द्रमा जैसे पुपग्रह इस वैंक दिषाओं में फैल वह नेक्स्ट प्रिथवी की आकाश गंगा गैलेक्सी को क्या प्रिथवी का सिधान को मन दाकनी कहते है नेक्सट प्रिथवी के आकाश गंगा के सब से शीतल और चमकीले तारे के समों को क्या कहते हैं तो इसको कहा जाता है Orion नेबूला important सवाल हैं देखेंगे दोस्तों यह सवाल काफी important हैं और ये सवाल बार बार परिक्षा में पूछे जाते हैं इसलिए इन सवालों का परट लीजिए ये हमारी जोगरफी सीरीज का पहला पार्ट है इससे आने वाला next पार्ट आपको जल्द ही मिल जाएगा अब बढ़ते हैं अगले सवाल पर सर्व परति के दिनी और जुकाओ के समतुले उसका जवाब हैं इसका दिनमने जुकाओ लगबख प्रित्वी के समाले सर्व proktum खोजागया शुद्ग्रह कोंचा थे इसलिए ब्लेकciąल सिदन किस दवए दिया गया तो ब्लेक होल सिद्धान ऐस चंदर शेकर दोरा दिया गया देखें दोस्तों यह सिद्धान काफी जरूरी है और इक्षा में बार-बार पूछा गया है इस सिद्धान के तहट ब्लेक होल आकाश में एक ऐसी स्थिती है जहां पर वो अपने गुर्तव अकर्शन की वज़े से तारा मंडल हो चाहे ग्रहों चाहे उपत रहों उन्हें अपनी ओर खीच लेता है नेक्स्ट ब्रह्मान का सबसे बड़ा तारा कौन सा है तो पूर्य ब्रह्मान का सबसे बड़ा तारा है स्पाइडल हो रहेगी नेक्स्ट पृत्वी और चंदरमा के कक्षतलों में कितने ड इसे इंगलिश में डोग स्टारी बोला जाता है नेक्स्ट किस आकाशे पिंड को पृत्वी पूत्र कहा जाता है तो पृत्वी पूत्र कहा जाता है चंद्रमा को देखें चंद्रमा पृत्वी का उपग्रह है और चंद्रमा पृत्वी के चार और परिक्रमा करता है इसलिए उसे प्रिस्वी पूत्र भी कहा जाता है नेक्स्ट तारे के टिम्टिमाने का कारण क्या है तो तारे के टिम्टिमाने का कारण है प्रकाश का अपवर्थ है यह आप कह सकते हैं fraction of light next कि घटना के कारण आकाश कारण निला प्रतीत होता है तो यह प्रकीरन और आकाश कारण निला दिखाई देता है next अंतरिक्ष यान मेगलेन किस ग्रह पर भेजा गया तो यह यान मेगलेन मंगल ग्रह पर भेजा गया था सौर मंजिल का उनमें का कौन सा । ग्रह सुर्य से निकटता है तो यह है । भुध। इंगलिश में इसे मर्कृइ विका जाता है एक सवाल और बनता है इसमें कभी-कभी बॉल देते हैं इनमें से कौन सा ग्रह है किसी एक मैतल के नाम पर रखा गया है तो ये मेटल है तो ये ग्रह है मरकरी और ये मरकरी एक ऐसा मेटल है जो रूम टेंपरेचर पर लिक्विड फों में पाय जाता है Next किस ग्रह का आकार प्रिथ्वी के आकार के लगबग बराबर है तो ये है शुक्र इसलिए शुक्र को प्रिथ्वी की जुड़वा बहन भी कहा जाता है Next सूरिय से प्रिथ्वी तक प्रकाश को आने में कितना समय लगता है तो सूरिय से प्रिक्षितक प्रकाश को आने में करीबन 8 minutes 16.60 seconds लगता है ये दोस्तो एक्जेक्ट है परिक्षा में आएगा तो 500 seconds ये 8 minutes 20 seconds आएगा तो उन दोनों में साथ किसी को भी टिक लगा सकते हैं next अंतरिक्ष्यात्री को आकाश करं नंग काला दिखाई देता है कौन सा तारह प्रिट्वी सम्य के सर्वाधिक समीप है। तो यह सूरिय ही एक तारह जो प्रिट्वी के सर्वाधिक समीप है। हमारे तोरमंडल जिसका नाम आकाश गंगा है उसका एक मात्र तारा सिर्फ सूर्य ही है नेक्स्ट शीग्रता से घूमने एवं उच रेडिय तरंग छोडने वाला पलसर क्या है तो यह है न्यूट्रन तारा इंपोर्टेंट सवाल है दोस्तो नेक्स्ट ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा क्या कहलाता है नेक्स्ट एक खगोल्य दूरी क्या होती है एक खगोल्य दूरी पृत्वी और सूर्य के बीच की दूरी के बराबर होती है दिके इस दूरी को वन एस्ट्रोनोमिकल यूनिट भी का जाता है और पृत्वी और सूर्य के बीच में करीबन यह दूरी है 14,86,000 km की Next सोर मंडल की खोज किस ने की तो सोर मंडल की खोज कौपर निकस ने की Important सवाल है दोस्तोई Next सोर मंडल का सबसे उचा परवत निक्स ओलंपिया किस ग्रह पर है तो यह मुझूद है मंगल ग्रह पर Next एक प्रकाशवर्ष कितनी दूरी के बराबर होता है तो एक प्रकाशवर्ष 9.46 क्रोश 10 की पावर 12 किलो मेटर के बराबर होता है Next देखे दोस्तों यह सवाल काफी important है और परिक्षाव में यही सवाल घूंफिर करके आते हैं तो इन सवालों का आप रट लीजिए या याद कर लीजिए और अगर यह सभी सवाल आपको अच्छे लगे हो तो क्रिपिया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इस चैनल की नई-नई नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए ये जुछी नाग में पर ये उन जीजिन एफान आपको येगे ये लीजिए येवार है